तो देखो यहाँ तक हमने देखा कि अंत्योदय अन्न योजना और इसी तरह की बहुत सारी योजनाएँ गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई फूड सिक्योर करने के लिए इसके सिटीजन्स को। पीडीएस सिस्टम पूरा लाया गया, उचित मूल्य की दुकानें खोली गई, राशन दुकानें खोली गई जिसे फेयर, फेयर प्राइस शॉप कहते हैं। तो सब कुछ यहाँ पे अच्छा है। ये ऐसा भी कहा जाता है जो पीडीएस सिस्टम है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट साबित हुआ ओवर the years government के द्वारा प्राइस को स्टेबलाइज करने के लिए और लोगों को फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करने के लिए। लेकिन ये भी देखा गया कि फूड ग्रेन्स में जो बफर स्टॉक रखा जाता है, बफर स्टॉक क्या होता है कि जो जहाँ पर ज़्यादा सरप्लस में हमारे पास जो प्रोडक्शन हुआ है वहाँ पे जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी पे सरकार उनसे ख़रीद लेती है और अपने एफसीआई, उनकी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, उनके जो गोडाउन्स होते हैं उनमें वो उस ग्रेन्स को स्टोर कर लेती है। उसमें से कुछ ग्रेन जाता है पीडीएस स्कीम के तहत गरीबों के पास, राशन दुकानों के पास, ताकि वो और गरीब हो जिनको सही में ज़रूरत है उनके तक बढ़ सके। कुछ ग्रेन्स ऐसा होता है कि जो कि रखा रहता है एडवर्स कंडीशन के लिए, कल को अगर नेचुरल कोई डिज़ास्टर आ गई या फिर आ, किसी कंट्री से हमारा वॉर हो गया, हम प्रोडक्शन किसी साल में नहीं कर पाए, तो उस बफर स्टॉक को निकाला जाएगा। तो यहाँ तक तो बात हमें बहुत अच्छी लगी कि चलिए बहुत अच्छी बात है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, किसानों को भी पैसा मिल जा रहा है एमएसपी के थ्रू और हम गरीबों तक भी पहुंचा दे रहे हैं। लेकिन फेमाइन और हंगर है, इसे भी हम उससे लड़ पा रहे हैं, उनको सरप्लस फूड जो है प्रोवाइड कर रहे हैं, गरीबों को कम रेट में प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन इससे क्रिटिसिज्म भी होता है। अब क्रिटिसिज्म, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम इतनी अच्छी चीज़ है, सब कुछ बढ़िया है, उसका कोई क्रिटिसाइज़ कैसे कर सकता है, कोई उसको बुरा कैसे कह सकता है। लेकिन ये, ये देखा गया है जितना हमें बफर स्टॉक रखना चाहिए, ये एक ग्राफ बना हुआ है <clears throat> जो गवर्नमेंट के द्वारा जो बफर स्टॉक के जो नॉर्म्स तय किए गए हैं, जैसे कि, लेकिन उससे कहीं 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 ज़्यादा हम एमएसपी को, एमएसपी के थ्रू हम उस अनाज को स्टोर कर लेते हैं। तो कहेंगे कि ठीक है यार, ये इसमें क्या प्रॉब्लम हुई, ज़्यादा ही तो कर रहे हैं, अच्छी बात है, ज़्यादातर और लोगों के पास पहुंचेगा। लेकिन देखिए जैसे कि हमें यहाँ जो दिया हुआ है मिलियन टन्स में जो वैल्यू दी गई है, 21 चाहिए था तो हमारे पास 34 रखा हुआ था, 1 जुलाई को हमको 41 चाहिए तो 54, मतलब ज़्यादा ही रखा हुआ है हमारे पास। तो क्या हो रहा है इससे कि कई एफसीआई के जो गोदाम है उनकी हालत भी ठीक नहीं है, कहीं किस किसी किसी जगह पर चूहे हैं, किसी किसी जगह पर छत में से पानी टपकता है, तो और कहीं कहीं गोदाम ही नहीं है तो खुले में रखा हुआ इतना ज़्यादा है। हमारे पूरे जो हमारे एफसीआई के गोदाम है वो बिल्कुल हाउसफुल चल रहे हैं, वहाँ पे जगह ही नहीं है रखने के लिए। और कई बार हम आमतौर पर ऐसे न्यूज़ सुनते होंगे कि, कि इतने इतने करोड़ का गेहूँ, इतने इतने टन गेहूँ चावल भीग गया बारिश में, तो उनको चूहे खा गए, कुछ ख़राब हो गया, इल्लियाँ पड़ गई। तो ये कहा जा रहा है कि जो, जो गरीब से गरीब लोग हैं बेचारे, उनको तो नहीं मिल रहा है, और रखा रखा हमारा जो स्टॉक है जितनी हमको ज़रूरत ही नहीं उतना हमने रख लिया है, उसे आप एक्सपोर्ट कर दो, जितनी ज़रूरत है उतना ही रखो, या फिर रखने की फैसिलिटीज़ को इंप्रूव करो कि वो over the period of time खत्म ना हो, ख़राब ना हो। आगे देखते हैं अंत्योदय अन्न योजना जो लॉन्च की गई है, लास्ट, लास्ट लेक्चर में इसके बारे में बातें किए थे।
अंत्योदय अन्न योजना ने क्या किया कि जितने भी लोग गरीब थे, बिलो पॉवर्टी लाइन थे, उनमें से भी बहुत ज़्यादा गरीबों को एक करोड़ लोगों को निकाला गया, गरीबों में गरीब निकाला गया। उसमें टारगेटेड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत उनको बहुत सस्ते रेट में, बहुत सस्ते रेट में उन्हें गेहूँ, चावल, ये सब चीज़ें दी गई। लगभग लगभग ये एक यहाँ पे आंकड़ा दिया हुआ है। ये वैसे NCERT के जो जितने भी डाटाज हैं वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते क्योंकि सब सारे अपडेट हो चुके होते हैं आजकल। ये NCERT चार पाँच साल पहले लिखी हुई, एडिट की हुई किताबें। तो उसमें दो रुपये पर के जी वीट दिया गया। लेकिन फिर क्या किया, जो इंपॉर्टेंट बात है इसमें 2002 में क्या किया गया, उसे फर्दर एक्सपेंड किया गया और 50 लाख, मतलब पहले हमने एक करोड़ लोगों को, गरीबों में से भी एक करोड़ को निकाला जो सबसे ज़्यादा गरीब है, उनमें फिर 2002 में 50 लाख को और ऐड कर दिया गया और फिर 2003 में हम और 50 लाख को ऐड करके उनको उसको दो करोड़ फैमिलीज बना दी गई अंडर अंत्योदय अन्न योजना। इसमें बहुत सस्ते रेट में, बहुत सस्ते रेट में दो रुपये, एक रुपये, इस तरह से जो ग्रेन्स हैं, जो फूड हैं, वो चावल, गेहूं, इस तरह के जो अनाज हैं वो प्रोवाइड किए गए गरीबों को। उसको अंत्योदय अन्न योजना इसे कहा गया है, जो सन 2000 में चालू हुई थी। अब देख लेते हैं सब्सिडी क्या होती है। सब्सिडी जैसे हमें गैस सिलेंडर में भी सब्सिडी मिलती है। सब्सिडी जो गवर्नमेंट होती है किसी चीज़ के प्राइस को आ, लोगों की रीच में रखने के लिए, लोगों की पहुंच में रखने के लिए कुछ पेमेंट अपने तरफ से करती है। जैसे हज़ार रुपये का अगर एलपीजी सिलेंडर आता है तो उसमें सरकार हमें दो या तीन सौ रुपये देती है और बाकी के बचे हुए आठ सौ या छः सौ रुपये हम देते हैं। तो इसी तरह जो सरकार जो पैसा देती है प्राइस को नियंत्रण में रखने के लिए, कंट्रोल में रखने के लिए, उसे सब्सिडी कहते हैं। अब ये देखा गया है कि इतने ज़्यादा जो हमने फूड को जो स्टोर कर लिया है एफसीआई के गोदामों में, उससे ज़्यादा क्या हो रहा है कि वो हमारा फूड वेस्ट हो रहा है, अनडिज़ायरेबल है, वेस्टफुल है, और उसको रखने की कॉस्ट भी होती है। रखने के लिए वहाँ पे कोई चौकीदार बिठाना पड़ेगा, स्टाफ रखना पड़ेगा, एफसीआई का मेंटेनेंस करना पड़ेगा और बचाने से, ख़राब होने से बचाना होगा। तो इन सब चीज़ों से क्या हो रहा है कि फ्रीजिंग ऑफ एमएसपी हो गया। फ्रीजिंग ऑफ एमएसपी ये क्या होता है? एमएसपी क्या होता है? एमएसपी मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस। फ्रीजिंग का मतलब है कि रुक जाना, बढ़ना नहीं। अगर मान के चलो मुझे जितना चाहिए उससे ज़्यादा ही प्रोडक्शन होते जा रहा है और इसका मतलब सरकार को ज़्यादा खरीदना पड़ेगा, लेकिन सरकार के पास भी तो रखने की कैपेसिटी और पैसा लिमिटेड है ना, इतना तो वो खरीद नहीं सकती। तो सरकार फिर क्या करती है कि एमएसपी को फर्दर बढ़ाना बंद कर देती है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस अगर मैंने एक या दस रखा और इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ कि मैं खरीदते खरीदते थक गया, तो मैं अगले साल भी उसे दस ही रखूँगा, मैं उसे ग्यारह या बारह नहीं करूँगा। तो किसान उससे नाराज़ होते हैं कि हमने पिछले साल जितना पैसा कमाया, हम इस साल भी हमें उतना ही पैसा मिल रहा है। अब लेकिन क्या होता है कि जो फूड जो प्रोक्योरमेंट की जो होती है वो कुछ राज्यों में ज़्यादा होता है, जैसे कि जहाँ पे प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, ज़्यादातर फूड प्रोक्योर वहीं से किया जाता है, वहीं से सब्सिडाइज, वहीं से एमएसपी किसानों को देके खरीदा जाता है, जैसे हरियाणा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। लेकिन जो ऐसे जगह हैं जहाँ पर सरप्लस के आधार पर जो सरप्लस उनका प्रोडक्शन नहीं होता, बेचारे वहाँ से तो ज़्यादा कोई खरीद ही नहीं पाते। और ज़्यादातर ये देखा गया है कि जिन, जो कि मैंने बताया था एमएसपी हमेशा सरकार के द्वारा फसल बोने से पहले डिसाइड कर दिया जाता है कि इस फसल में हम राइस में दस रुपये देंगे, वीट में हम ग्यारह रुपये देंगे। तो क्या देखा गया है कि लोग अपने लैंड की विशेषता को भूलते हुए, मतलब उस, उनका लैंड भले से गन्ने की खेती के लिए अच्छा हो, लेकिन एमएसपी अगर उनको सपोज़ फॉर एग्जांपल गन्ने की खेती के लिए उनका लैंड अच्छा है, लेकिन उस साल जो एमएसपी बनाया गया है वो वीट के लिए काफ़ी अच्छा बनाया गया, ज़्यादा एमएसपी दिया गया, तो वो वहाँ पे वीट बो देगा। इसके कारण क्या हुआ कि वो लैंड जो हमारे रिसोर्स है उसको, उसका मिसयूज़ हो रहा है। और सरप्लस स्टेट है बेचारे, उनके पास तो मिल रहा है, जो गरीब लोग हैं जो ज़्यादा उगा नहीं पा रहे हैं बेचारे, उनके पास तो कुछ भी नहीं मिल रहा है। और जैसे कि कहीं कभी चावल का एमएसपी ज़्यादा हो रहा है तो बिना किसी चावल को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, पानी हमेशा वाटर लेवल की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है चावल धान की फसल को होने के लिए। तो वो इरीगेशन कर रहा है ग्राउंड वाटर से, वो थोड़ा अमीर किसान है तो उसने बोरवेल वगैरह करवाया हुआ है, इरीगेशन कर रहा है, पानी की सिंचाई कर रहा है फसलों में, तो उससे क्या हो रहा है, वो डाउन डाउनग्रेड कर रहा है अपने वाटर लेवल को भी, फर्टिलाइज़र भी डालेगा जितना चावल बोएगा, उससे ज़रूरत नहीं चावल बोने की, हो सकता है उसकी ज़मीन जो है वो चने के लिए सूटेबल है, लेकिन एमएसपी ज़्यादा किसका है, चावल का, तो उनको चावल बोने पड़ रहे हैं। अब जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता है उसके कारण गवर्नमेंट की बहुत सारी जो इसलिए नहीं बढ़ पा रहा है, इस मिनिमम सपोर्ट पर गवर्नमेंट इसलिए नहीं बढ़ा पाती, जैसा मैंने कहा कि उन्हें गवर्नमेंट को पहले ख़रीदना पड़ता है, उसे स्टोर करना पड़ता है, उसे ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है। गवर्नमेंट के पास भी एक लिमिटेड अमाउंट में पैसा है और प्रोडक्शन हम बहुत ज़्यादा करते जा रहे हैं, उसके हमारे अनाज ख़राब भी हो रहा है। और अब ये भी देखा गया है कि जो पीडीएस के जो वर्कर होते हैं, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के जो राशन में बैठते हैं, वो कुछ माल प्रैक्टिसेस करने लगे, करप्शन करने लगे कि जो फूड ग्रेन्स होता है वो वहाँ पर ना बेचते हुए राशन की दुकानों में जो फूड ग्रेन्स आता है उसे ओपन मार्केट में दुकानों में बेच देते हैं हायर मार्जिन के लिए, और या फिर बेचते भी हैं तो बहुत पुअर क्वालिटी का ग्रेन्स वो उन्हें गरीबों को प्रोवाइड करते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि कभी-कभी शॉप वो खोलते हैं, कभी नहीं खोलते हैं, कभी ऐसा भी होता है कि बहुत सारे स्टॉक रख लेते हैं लेकिन गरीबों को बोलते हैं नहीं है जाइए आज राशन नहीं मिलेगा, कल मिलेगा, परसों मिलेगा। तो इसके कारण भी क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा जो लोग हैं जिनको सही में ज़रूरत है उन तक वो राशन पहुँच नहीं पा रहा है। और तो और ये देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ होती हैं कि जो पावर्टी लाइन से बिल्कुल स्लाइटली ऊपर होती हैं, एकदम पावर्टी लाइन की श्रेणी में होती है लेकिन पावर्टी लाइन के बिल्कुल थोड़ा ऊपर होती है, तो उनको वो जो टी जो अपनी जो गवर्नमेंट की जो स्कीम जो T D P S targeted public distribution system, तो उन्हें जो प्राइस होता है वो गरीबों से ज़्यादा देना पड़ता है। लेकिन फिर भी क्या होता है कि उनके पास उतना पैसा नहीं है जितना कि एक अमीर के जो एक गरीबी रेखा से ऊपर वाले के पास होना चाहिए, वो बिल्कुल बाउंड्री पे है। तो ऐसे जो सेक्शन होते हैं वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। अब इसमें क्या होता है कि बिलो पावर्टी लाइन की फैमिलीज़ होती हैं, उसमें तीन डिफरेंस डिफरेंट प्राइस किए जाते हैं। सबसे गरीब हैं उनको तो बिल्कुल से सस्ते में दिया जाता है, जो थोड़े उससे ऊपर हैं उनको कुछ और सस्ते में दिया जाता है, जो अबव पावर्टी लाइन है उन्हें थोड़ा महंगे में दिया जाता है। फिक्स्ड फिक्स्ड क्वांटिटी होती है उनकी, उन्हें ऐसा लिमिट है कि आपको पाँच किलो ही गेहूँ मिलेगा, आपको यही मिलेगा, तो वो बेचारे ज़्यादा खरीद भी नहीं पाते।
तो जब से ये देखा गया कि गवर्नमेंट के जो वर्कर्स हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा करप्शन कर रहे हैं, जैसे जो गरीबों को फूड उनका प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं, तो कॉपरेटिव का रोल यहाँ पे उभर के आया। कॉपरेटिव क्या होते हैं, कुछ लोग होते हैं, जैसे कुछ लोगों का एक म्यूचुअल इकोनॉमिक इंटरेस्ट होता है, वो आपस में मिलते हैं और वो एक कॉपरेटिव सोसाइटी फॉर्म करते हैं, जैसे सरकार का सपोर्ट होता है। जैसे एक एग्जांपल से देखा जाए तो सांची जो हम दूध अभी वो जो हमारे एमपी में होता है वो भी कॉपरेटिव सोसाइटी है। अमूल एक गवर्नमेंट कंपनी है जो उस कॉपरेटिव के कोलैबोरेशन में चलती है। जो रेट है वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है, लेकिन काम वहाँ पे जो लोग करते हैं वो गवर्नमेंट वर्कर में सोसाइटी के जो लोग होते हैं, ज़्यादातर गवर्नमेंट वर्कर से ज़्यादा जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के लोग होते हैं। इंडियन कॉफ़ी हाउस जो बालाघाट में खुला है वो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का है। मदर डेयरी जैसे दिल्ली में चलता है वो भी कोऑपरेटिव है। तो, तो ये देखा गया कि तमिलनाडु ने बहुत अच्छे से कोऑपरेटिव जो सोसाइटीज़ का उपयोग किया। उसने जितने भी उसकी जो दुकानें हुआ करती थी, जो फेयर प्राइस शॉप है, उचित मूल्य की राशन दुकानें थी, उसमें 94% उन्होंने कोऑपरेटिव को दे दी कि आप चलाइए। अब वो कोऑपरेटिव जब चलाता है किसी दुकान को, वो मोर एफिशिएंटली चलाता है किसी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय के, क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉय का हमारे यहाँ इतिहास रहा है कि वो ज़्यादातर काम को टालने वाले होते हैं, काम को आगे बढ़ाने वाले होते हैं। तो कोऑपरेटिव बहुत अच्छे समझ चलाया, जिससे जो फूड ग्रेन्स हैं उनके पास तक पहुँच पाया जिनकी ज़रूरत थी। अमूल को, अमूल ने वाइट रेवोल्यूशन भी लाया। वाइट रेवोल्यूशन क्या होगा उसको हम आगे पढ़ेंगे। दूध के उत्पादन से संबंधित है वाइट रेवोल्यूशन अमूल ने लाया। कोऑपरेटिव इसका मतलब है कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। कोऑपरेटिव अगर सही मायनों में करा, करा जाए तो एफिशिएंसी किसी एक गवर्नमेंट एजेंसी की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर कोऑपरेटिव के साथ वो एक अलायंस बना के अगर गवर्नमेंट काम करे तो इसे। और जो इसे महाराष्ट्र में भी क्या क्या किया गया है कि एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस को मतलब एकेडमी बनाई गई है, उसे इस्टेब्लिश किया गया है। वो क्या करती है, नेटवर्क ऑफ एनजीओज बनाया है। ऐसे लोग जो समाज की भलाई करना चाहते हैं, ऐसे लोग जो समाज के पुअर लोगों को खाना पहुंचाना चाहते हैं। सरकारी इंसान तो खा जाएगा खुद पैसा, और वो ज़्यादातर जो ऐसे लोग होते हैं, सभी लोग नहीं होते, ज़्यादातर ऐसे लोग होते हैं जो किसानों से जो सरप्लस खरीदते हैं, जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने खरीदा किसानों से, बफर स्टॉक खरीदा, और जो पीडीएस सिस्टम के थ्रू वो राशन दुकान में गया, राशन दुकान के थ्रू वो गरीबों को मिला ही नहीं, वो लेकर अच्छा खत्म हो गया, जाइए। तो फिर वो क्या करेगा कि वो फिर वो जो बचा हुआ जो गरीबों के हिस्से का था वो बेचेगा, वो ले जाके किराना दुकान में, ताकि उसे ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो ऐसे कुछ लोग होते हैं जो एनजीओ में काम करते हैं, जो सही में चाहते हैं समाज का भला करना। तो ऐसे लोगों को एक नेटवर्क बनाया गया महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, और छोटे छोटे ग्रेन बैंक्स इस्टेब्लिश करने की तरफ बढ़ रहे हैं। ग्रेन बैंक्स मतलब कि जैसे हमारे बैंक होते हैं वैसे वहाँ पे अनाजों का बैंक होगा। अब वो एनजीओ के मदद के थ्रू वो एक एक शेप ले रहा है, जो कि ऐसे लोग जो सही में कुछ अच्छा करना चाहते हैं उनके थ्रू वो काफ़ी ज़्यादा उनका फ़ायदा उठाया जा रहा है। गवर्नमेंट उनसे काम भी ले रही है, साथों साथ करप्शन को भी एक लेवल तक कम किया जा रहा है। अब आगे देखते हैं इस ये चैप्टर हमारा क्लास नाइन इकोनॉमी का लास्ट चैप्टर है, समरी है। तो समरी के अगर मैं इसे पढ़ने, पढ़े बिना अपने हिसाब से बताऊँ समरी तो इस देश में काफ़ी गरीब लोग रहते हैं। इस गरीब लोगों को सबसे बड़ी ज़रूरत है उनकी बेसिक फैसिलिटीज़। उस बेसिक फैसिलिटीज़ में भी सबसे बड़ी ज़रूरत है एक उनकी food security, उनको खाना एटलीस्ट मिलना चाहिए, खाना सुबह शाम उनको बिल्कुल मिलना चाहिए। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाए हैं, लेकिन lack of awareness, lack of education के कारण उन तक वो प्रोग्राम की जो सही जानकारी है वो पहुंच नहीं पाती है। तो गवर्नमेंट को ये चाहिए कि गांव-गांव के लेवल पर जाकर हम इस जो हमारी योजनाएं चल रही है, हमारी स्कीम चल रही है, उनकी जानकारी उन लोगों को दी जाए, डायरेक्टली दी जाए जिन जो लोग सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हैं हंगर के, जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है food security, जिनके पास फूड इनसिक्योर है सबसे ज़्यादा, जो उनके पास खाने के लिए फूड नहीं है। तो तभी अगर अंत्योदय जो गांधी जी ने कहा था, अंतिम का उदय, मतलब जो समाज के आखिरी तबका होता है वो जब आगे बढ़ेगा तभी पूरे देश की इकोनॉमी बढ़ेगी, तभी ये देश एक सोने की चिड़िया बनेगा। इसलिए सबसे ज़रूरी तो उनको आगे बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी उनका पेट भरा होना चाहिए, क्योंकि पेट भरा होगा वो तभी सोचेंगे अपने आसपास के इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में, ताकि वो छोटे-छोटे कुटीर उद्योग लगाएंगे, छोटे-छोटे जो गाँव में डेयरी के फॉर्म खोलेंगे, तो धीरे-धीरे जो बूंद बूंद से एक घड़ा बनेगा, जिसके कारण हमारा जो देश की इकोनॉमी ग्रो होगी। हमारे देश की इकोनॉमी शहरों से तो नहीं चलती, आज की आज भी देखा जाए तो मेजर जो हिस्सा है हमारे देश की इकोनॉमी में वो एग्रीकल्चर का है, वो हमारे गांव के लोगों का है। तो लेकिन जब उनका पेट ही नहीं भरा होगा तो वो हमारे देश के बारे में क्या सोचेंगे, और वो उनका तो बस एक ही ध्यान लगा रहेगा भूख का। तो ये है कि हमें ये इंश्योर करना चाहिए, या तो हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के माध्यम से, या फिर हम अच्छे इंटेंट वाले जो गवर्नमेंट वर्कर्स हैं उनके माध्यम से, या फिर किसी एन जी ओज़ के माध्यम से जो हम जो स्कीम चला रहे हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चला रहे हैं, तो उसमें हम उन लोगों तक डायरेक्टली पहुंचा पाए विदाउट किसी करप्शन के, फूड, फूड पहुंचा पाए, ग्रेन्स पहुंचा पाए, ताकि उनका, उन्हें भी एक डिग्निटी की लाइफ जीने का मौका मिले भरे पेट के साथ। तो यहाँ economic class ninth का सारा सिलेबस ख़त्म होता है। सारे लेक्चर मैंने फोर्थ एक दो तीन चार फोर्थ लेक्चर तक सारे मैंने वीडियोस बना दिए हैं और काफ़ी बेसिक था। टेंथ क्लास में कुछ इसमें इंप्रूवमेंट होंगे, कुछ टेक्निकल टर्म्स आएंगी जो इकोनॉमी में हमें फर्दर बेस मजबूत करने में मदद करेगी। तो इसको फिर अभी यहीं तक ख़त्म करते हैं। Thank you so much.